बुटीबोरी के बोरखेड़ी टोल नाके पर स्थानिक अपराध शाखा nagpur ग्रामीण के बुटीबोरी बीट की पुलिस ने बीती रात तीन बजे नाकाबंदी दरमियान एक ट्रक को रोका। उस ट्रक की जांच की तो ट्रक में कॉफी और कॉफी चॉकलेट बनाने वाली बीजों की बोरियां थी। कुछ बोरियों को चेक किया गया तो उनमें गांजा मिला। गांजा मिलने के बाद अपराध शाखा की टीम हरकत में आई। ट्रक की पूरी बोरियां चेक की गई तो इनमें लगभग ग्यारह सौ किलो गांजा होने का अंदाजा लगाया गया। मार्केट में गांजा करीब दस हजार रुपए किलो से मिलता है। इस हिसाब से एक करोड़ दस लाख के करीब गांजा हो सकता है। स्थानिक अपराध शाखा की टीम ने ट्रक के दोनों ड्राइवर को हिरासत में लिया है। बुटीबोरी थाने में स्थानिक अपराध शाखा की टीम ट्रक को लेकर गई है। स्थानिक बुटीबोरी पुलिस की मदद से स्थानिक अपराध शाखा की टीम जांच कर रही है। गांजे से भरा ट्रक विजयवाड़ा आंध्र प्रदेश से निकलकर हिमाचल प्रदेश जा रहा था। पुलिस को अब गांजे की तस्करी में लिप्त मुख्य सरगना को तलाशना होगा। मुख्य सरगना का नाम अभी तक सामने नहीं आ पाया है, लेकिन पुलिस को काफी जानकारी हाथ लग चुकी है। INBCN NEWS के लिए अरुण महाजन की रिपोर्ट।